तो students मैं हूँ आपका रोई सवर अभी हम कर रहे हैं स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब पे चिंपभी एजुकेशन पे तो अभी हम पढ़ रहे हैं class 8 का chapter 9 है जो कि है sympathy ठीक है sympathy का मतलब होता है अच्छा react करना किसी को अच्छे से साहनुव होती देना तो हम sympathy जानते हैं to help someone ठीक है तो outline देखते है if it is happen मालनों अगर ऐसा आपके साथ हो गया कि आप बहुत ज़्यादा serious trouble में आ गया है तो what would you expect as a help आप किसी से help के रूप में क्या चाहोगे ठीक है पहला चार लाइन देखते हैं I lay in sorrow in deep distress मैं काफी ज़्यादा दुखी था काफी distress था काफी तकलीफ में था my grief of proud man here मेरा जो दुख जो है दर जो है एक proud man proud man दिमाग में रखेगा students rich man क्या कर सकते हैं rich man जो है उसी को हम proud man बोल सकते हैं तो एक rich man या proud man जो है उसे सुनता है his looks were cold वह देखने में काफी cold देख रहा था मतलब cool दीख रहा था अच्छा दीख रहा था he gave me gold उसने मुझे gold दिया बट not a kindly word उसने मुझे gold दिया बट उसने मुझे kindly मतलब्म मुझे sympathy नहीं दिखाया लीज से के kindly word का मतलब होगा कि support करना सांथ में बढ़का कुछ बाते करना या दुख को उसने मेरे दुख को बाता नहीं मुझसे कुछ बाते नहीं किया बस उसने मुझे गोल्ड दिया और वो चला गया my sorrow past simple सी बात से गोल्ड मिलेगा तो दुख तो खत्म हो जाएगी I paid him back फिर दुबारा उसने क्या कर दिया जब इनसान जो था जो की काफी दुखी था उसका जब दर्द खत्म हो गया उसका दुख का टाइम निकल गया तो उसने उस इनसान को गोल्ड वापस बाद ने उतना कर दिया जितना लिया था then stood erect and spoke my thanks and blessed his charity उसे मैंने गोल्ड दिया उसे thanks बोला और charity मतलब दान देने के लिए मुझे मेरे उपर दिखाने के लिए उसे मैंने शुक्रिया कया और आगे चला गया ठीक है तो student से हमने जो पढ़ा पहला point में rich man help करता है किस चीद से gold से gold दे का help करता है लेकिन याद रखना है एक भी kindly word use नहीं करता है अब हम दूसरे paragraph में आते हैं ठीक है फिर से writer क्या बोलते हैं कि I lay in फिर से writer बोलते हैं I lay in want and grief and pain एक पर फिर से writer के शिती खराब होता है वो फिर से वो क्या होते हैं पेन में दर्द में होते हैं चैल्स में का है जो है इसके writer है जहां भी I का use हो रहा है चैल्स में का खुद बोल रहा है इस बार क्या है इक rich man नाव के एक poor man और poor man passed my way इनके तरफ से एक poor man जा रहा होता है वो देखता है देखने के बाद क्या करता है he bound my head सर पर चोट लगा होता है तो bandage कराता है he gave me bread यो भूखा होता है तो वो poor man क्या करता है वहाँ उसे खाना खिलाता है he watched me night and day वो दिन रात मेरी देखवाल करता है अब writer सोंच में ये पढ़ जाते हैं कि भाई how sell I pay him back again अब यह poor man ने मुझे इतना कुछ किया है मेरा इस तरह सपोर्ट किया है मैं इसे कैसे चुका हूँ for all he did to me इसने मेरे साथ जिस तरह से reject किया जिस तरह से मेरा help किया है ओ गोल्ड is great तब जाकर writer कर रियालाइज होता है कि पहले रिच मैंने जो गोल्ड दिया था उसे तो मैंने इजली रिप्लेस कर दिया था दे दिया था बट यह poor man ने जिस तरह से कि दाया करूना कि नहीं इससे ज़्यादा important या इससे ज़्यादा महांगा चीज स्रिष्टी में इस धर्ती पर नहीं हो सकता है क्योंकि हम इसे चाके भी वापस नहीं कर पा रहे हैं तो चैप्टर नाइन था कलास एट का यहीं पर स्टूरी आपका चैल समखाय का खतम हो जाता है स्टूरी का मैसेज यहीं है कि धन से ज़्यादा संपत्ति से ज़्यादा जो होता है क्रिपा दाया और काइडनेस की भावना जो होती है वह important होती है तो अब भी अपने life में इ कमेंट में मुझे और फिलीज हमारे चैनल चींपू भईया एजुकेशन को ज्यादा सज्यादा सपोर्ट किजिए ताकि हम वीडियो और जल्द अपडेट कर सके अगर किनी को किसी भी बच्चे को या किसी भी स्टूडेंट को या जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उन के लिए धन्यवाद